Hi everyone, welcome back to my channel. आज की इस video में आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ review Oxylife natural radiance five cream bleach का। साथ ही साथ मैं आपको करके भी बताऊंगी। तो चलिए video को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग मिलता है। मैंने ये मिनी साइज़ का लिया है। ये आपको लोकल मार्केट से कहीं भी मिल जाएगा या फिर आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। लिंक लिंक मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूँगी, अगर आप परचेस करना चाहेंगे तो इसके अंदर क्या क्या मिल जाता है ये मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये मैंने छोटा वाला पैक लिया है। ये फिफ्टी रुपीज़ का मिल जाता है हमें। सेल्फ लाइन भी इसकी दो साल की हमें मिल जाती है। ये नाइन ग्राम का है। इस तरीके की पैकेजिंग में हमें मिल जाती है। इसका प्राइस है फिफ्टी रुपीज़। आप चाहे तो इसका बड़ा वाला भी ले सकते हैं, पर क्या करेंगे, ब्लीच तो हमें ज़्यादा करना नहीं होता है बार बार। ब्लीच को ज़्यादा करना भी नहीं चाहिए बार बार, तो इसलिए बड़ा वाला पैक लेने से कोई फ़ायदा नहीं है। आप ये छोटा वाला पैक यूज़ कर सकते हैं। इसे आप ट्रैवल में भी ले जा सकते हैं। कहीं पे आपका अगर फंक्शन है या कहीं पार्टी वगैरह में जाना है तो आप इसे ले जा सकते हैं, आसानी से कैरी कर सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छा ग्लो करता है। तो इसे कैसे लगाना है, इसे कैसे यूज़ करना है, ये पूरा डिटेल में आप लोगों को बताऊँगी। video को स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा और एंड तक देखिएगा। इसके अंदर हमें ये क्रीम ब्लीच मिल जाती है नाइन ग्राम की, और जो इसमें हमें मिल जाता है एक्टिवेटर, और इसके साथ हमें ये पोस्ट ब्लीच मिल जाती है। बहुत सी ब्लीच ऐसी होती है जिसमें प्री ब्लीच और पोस्ट ब्लीच दोनों ही मिलती है और सारे ब्लीचों में अवेलेबल नहीं होता है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये इसे लगाना, जिसके साथ मिलता है उसके साथ हम लगा सकते हैं। और इस तरीके से एक स्पैचुला मिल जाता है, आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। मिल गया तो कर सकते हैं, वरना आप फिंगर से भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे कैसे मिक्स करना है चलिए मैं आप लोगों को मिक्स करके बताती हूँ। तो चलिए हम फटाफट से क्रीम को मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को अप्लाई करके बताऊंगी।
तो ये मिनी साइज़ का था, इसलिए मैंने ये पूरा क्रीम इसे बाउल पे निकाल लिया है। और अब हम इसमें एक्टिवेटर मिक्स करेंगे, जो कि मेन है इसमें। एक्टिवेटर हमें आ, कम भी नहीं डालना है, क्योंकि कम अगर हम एक्टिवेटर लेंगे तो हमारे चेहरे पे ब्लीच नहीं होगा, और अगर ज़्यादा लेंगे तो ज़्यादा लेने से क्या होता है, किसी किसी की स्किन में बर्न हो जाती है। तो ये जो ढक्कन है उसके जो बीच वाले गोल हिस्सा है ना, उससे मैंने यहाँ पे दो ढक्कन लिया है, लगभग वो दो से ढाई चुटकी होगी। तो अब हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे मैं नीचे की डायरेक्शन पे अप्लाई कर रही हूँ कि जिससे क्या होगा कि हमारे जो फेशियल हेयर है ना उसमें अच्छे से ब्लीच नहीं हो पाता है अगर हम आ, सही तरीके से ब्लीच नहीं अप्लाई करते हैं तो। पूरे फेस पे, नेक पे हम अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। और ब्लीच करने से पहले फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, फेस वॉश से किसी भी, क्योंकि ब्लीच करने के 24 घंटे तक ना ही फेस वॉश ना साबुन या फिर कुछ भी हमें अप्लाई नहीं करना होता है। पंद्रह मिनट रखने के बाद मैं इसे रिमूव करूँगी। मैंने इसे अपने फेस पे पंद्रह मिनट ही रखा था। तो अब हम इसे स्पैचुला की हेल्प से ऐसे रिमूव कर लेंगे। उसके बाद हम इसे स्पंज वगैरह से, किसी कॉटन के कपड़े से या फिर स्पंज वगैरह से इसको हम क्लीन करेंगे। उसके बाद नॉर्मल पानी से भी आप चाहे तो जाकर धो सकते हैं। तो इस तरीके से स्पैचुला से निकाल लेने से क्या होता है कि काफ़ी आसानी होती है ब्लीच को रिमूव करने में। तो अच्छे से फेस को क्लीन कर लेना है।
स्पंज से क्लीन करने के बाद मैं नॉर्मल पानी से भी अपने फेस को वॉश कर लूँगी। के बाद यहाँ पे मैंने नॉर्मल पानी से भी अपने फेस को क्लीन कर लिया और फिर मैंने पैड ड्राई कर लिया और अब हम यहाँ पे पोस्ट ब्लीच अप्लाई करेंगे। और हर ब्लीच के साथ अवेलेबल नहीं होता है पोस्ट ब्लीच, तो आप क्या कर सकते हैं वहाँ पे कोई भी एलोवेरा जेल अगर आपके पास हो तो उसको अप्लाई कर सकते हैं, या फिर कोई लाइट लाइट मॉइस्चराइज़र हो तो उसको भी आप लगा सकते हैं, या फिर कोई बेबी क्रीम। तो क्या होता है ना कि ब्लीच के बाद थोड़ा सा इरिटेशन होती है स्किन पे, तो वो बिल्कुल स्किन सॉफ्ट और मॉइस्चराइज हो जाती है, तो अच्छा होता है लगाने ब्लीच के बाद। और अगर नहीं है तो कोई ज़रूरी। तो इसका जो पोस्ट ब्लीच है ना वो सीरम टाइप का मिला था मुझे, तो इसे मैं अपने पूरे फेस पे, नेक पे अच्छे से लगा लूँगी और ओवरनाइट के लिए इसे रहने दूँगी। और फिर नेक्स्ट मॉर्निंग हमें सिर्फ नॉर्मल पानी से अपने फेस को वॉश करना है। कोई भी मेकअप, कोई भी क्रीम या फिर कोई भी फेस वॉश हमें 24 घंटे तक बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। और ज़्यादातर ना नाइट में ही ब्लीच किया करिए, उससे अच्छा रिज़ल्ट मिलता है, क्योंकि रात में क्या होता है कि हम ब्लीच करके सीधे सो जाते हैं, तो उससे अच्छा रिज़ल्ट, अच्छा इफ़ेक्ट पड़ता है हमारी स्किन पे। और अगर डे में करते हैं तो उससे क्या होता है कि हमें धूप में निकलना पड़ता है, घर के काम करने पड़ते हैं, किचन में किचन का काम करना पड़ता है चूल्हे के पास, तो उससे ना थोड़ा सा ब्लीच का जो रिज़ल्ट होता है ना वो उतना अच्छा नहीं मिलता है। वैसे भी ब्लीच या फेशियल हमें दो दिन के बाद या फिर चौबीस घंटे के बाद ही अच्छा रिज़ल्ट देता है। तो इस तरीके से आप खुद से ही घर पे ब्लीच कर सकते हैं। और, और मेरा ब्लीच हो गया है कंप्लीट। ये video आपके लिए हेल्पफुल हो तो लास्ट में लाइक करिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट video पर। Thank.